आज की इस वीडियो में आपको bihar je या BTSC JE की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज़ की है, जिसके बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इससे पहले जो था उनहत्तर सौ अट्ठासी पोस्ट ये सिविल वालों के लिए था, ओनली डिप्लोमा सिविल वालों के लिए। अभी जो इलेक्ट्रिकल का वैकेंसी यहाँ पर आउट किया गया, जिसमें कि एक सौ निन्यानवे पोस्ट के लिए वैकेंसी यहाँ पर आउट किया गया। टोटल को अगर आप इंक्लूड करोगे तो इकहत्तर सौ सतासी पोस्ट के लिए अभी ये नोटिफिकेशन आ चुकी है। और इसका जो मैकेनिकल का है वो अभी बचा ही है, मैकेनिकल का भी इसमें इंक्लूड होगा, जिसमें कि आपको पाँच सौ से हज़ार या पंद्रह सौ के बीच में आपको उसकी वैकेंसी देखने के लिए मिल सकती है। लेकिन अभी उसका जो नोटिस है अभी नहीं आया पब्लिक डोमेन में, जैसे ही आएगा तो उसके लिए आपको ज़रूर से अपडेट दिया जाएगा। इस वीडियो में मैं आपको इससे रिलेटेड इस नोटिस में जो भी है सब कुछ डिटेल्स में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, पहली बार विजिट करें तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि आने वाले जो वैकेंसीज होंगी या इस वैकेंसी से रिलेटेड जो भी अपडेट आएगी, छोटा मोटा जो भी सारी अपडेट आएंगी, जब तक वैकेंसी क्लियर होगी तब तक आपको इस चैनल के माध्यम से इस वैकेंसी की हर एक अपडेट मिलती रहेंगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सभी कुछ आपको डिटेल्स में बताते हैं। अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा सभी जगह, ताकि सभी को पता चल सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक आप लोग TESTBOOK पर साइन अप नहीं किए हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या जो लिंक है उस पर क्लिक करके आप साइन अप कर सकते हैं, आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। और अगर आप लोग अभी पहले से साइन अप कर रखे हो तो आपको अप्लाई कूपन का ऑप्शन दिखेगा, अप्लाई कूपन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और इसमें आपको पी के ओ थ्री पी एल ये आपको Coupon Code यहाँ पर अप्लाई करना है। जैसे अप्लाई करोगे तो आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। जो भी पास पे आप लेना चाहते हैं, पास या नॉर्मल पास या पास प्रो, दोनों पर आपको ये मिल जाएगा। P K O three P L आप नोट करके लिख सकते हैं। इस Coupon Code को आप जैसे अप्लाई करोगे ये टेन परसेंट का इंस्टेंट आपको डिस्काउंट दे देगा। पे ऑफर चल रहे हैं जो कि एक से दो दिन में खत्म हो जाएगा, ये मंथ का जैसे एंड होगा उसके बाद प्राइस जो है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। अभी जो है इसका नॉर्मल पास आप मंथली पास वन सेवेंटी नाइन में ले सकते हैं, ईयरली दो ईयर का पास यहाँ पर टू टू फोर में ले सकते हैं और यहाँ पर लाइफ टाइम के पास तीन सौ चार रुपये में ले सकते हैं। अगर आप हमारे जो लिंक्स हैं उस ऑफर लिंक से अगर आप जाते हो परचेज करते हो तो उसके बाद अगर आप लोग नॉर्मल लिंक से जाते हो तो आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर पे करने पड़ जाएंगे। और यहाँ पर इसके तरफ से अभी दो पास आपको देखने के लिए मिल रही है, एक है नॉर्मल पास और एक है पास प्रो। तो आप जो लेना चाहते हैं यहाँ से ले सकते हैं। पास प्रो में है क्या आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिल जाएगा। पास प्रो आप यहाँ पर जैसे क्लिक करोगे तो पास प्रो में आपको यहाँ पर बहुत सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे जो कि नॉर्मल पास में आपको नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो TESTBOOK का सत्तर हज़ार प्लस मॉक टेस्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। जो भी सारे एग्जाम्स है गवर्नमेंट एग्जाम सभी का यहाँ पर TESTBOOK आपको देखने के लिए मिलेगा। सत्रह हज़ार प्लस प्रीवियस ईयर टेस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर आप एक्सेस कर सकते हैं प्रो लाइव टेस्ट और बहुत सारे यहाँ पर आपको क्वेश्चन अनलिमिटेड री अटेम्प्ट कर सकते हैं। और ये जो आपको मिलेगा अगर आप लिंक से जाते हो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या Telegram पर जो मैं लिंक प्रोवाइड करता हूँ या व्हाट्सअप ग्रुप्स में, उससे अगर आप जाओगे तो यहाँ पर आपको ओनली तीन मंथ का पास दो सौ चौबीस में मिल जाएगा, एक साल का पास ओनली तीन सौ उनसठ में मिल जाएगा और दो साल का पास यहाँ पर आपको चार सौ उनचास में मिल जाएगा। ये अभी लोवेस्ट प्राइस है, इसका जो प्राइस है वो आपको कल या परसों से इंक्रीज हो जाएगा। तो अगर आप करना चाहते हो पास बाय तो यहाँ पर कर सकते हो और बहुत सारे यहाँ पर प्रीवियस ईयर टेस्ट लगा सकते हैं जिनसे कि आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर सकते हो। जितने भी सारे यहाँ पर स्टेट के एग्जाम्स है, state A J E, S U, GATE सभी का यहाँ पर आपको मिल जाएगा, तो जरूर से आप यहाँ पर एक्सप्लोर कर सकते हैं। ये पच्चीस चार दो हज़ार तेईस के डेट में ही सिविल वालों का जो नोटिस आया था उसका पत्रांक यहाँ पर था दस सौ इकहत्तर और इसमें सिविल का जो टोटल वैकेंसी था यहाँ पर कनीय अभियंता असैनिक यानी कि जूनियर इंजीनियर सिविल के पोस्ट पे जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट था यहाँ पर दिया गया था, जो कि था यहाँ पर उनहत्तर सौ अट्ठासी पोस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये ओनली डिप्लोमा सिविल वालों के लिए था, उनहत्तर सौ अट्ठासी पोस्ट पे वैकेंसी। अभी जो नया नोटिफिकेशन आया है ये देख सकते हैं, ये आप पच्चीस चार दो हज़ार तेईस के डेट में ही रिलीज़ की गया और इसका पत्रांक यहाँ पर दस सौ तिहत्तर है। दस सौ इकहत्तर सिविल का, दस सौ बहत्तर होगा मैकेनिकल का जो अभी तक पब्लिक डोमेन में नोटिस नहीं आया है, और ये दस सौ तिहत्तर इलेक्ट्रिकल का। यहाँ पर आप देख सकते हैं कनीय अभियंता विद्युत जूनियर जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल का ये पोस्ट है और इसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर आप देख पाओगे इसमें जो टोटल पोस्ट है एक सौ निन्यानवे पोस्ट पे ये टोटल वैकेंसी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगी। ये जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल का पोस्ट है और जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल का जो पोस्ट है अभी आनी बाकी है, उसका अलग से नोटिस आपको देखने के लिए मिलेगी, जिसका पत्रांक यहाँ पर दस सौ बहत्तर होगा। दस सौ इकहत्तर सिविल का, दस सौ बहत्तर मैकेनिकल का, दस सौ तिहत्तर यहाँ पर इलेक्ट्रिकल का। और मैकेनिकल में जो पोस्ट आपको देखने के लिए मिलेगी वो पहले जो वैकेंसी था उसमें शायद चार सौ से करीब कुछ था और ये इलेक्ट्रिकल में जो वैकेंसी था ये एक सौ निन्यानवे अभी ज़्यादा बढ़ा करके दिया गया, इससे कम ही था। और मैकेनिकल में चार सौ कुछ पोस्ट था या छः सौ के करीब था, तो अभी आपको ये एक हज़ार से बारह सौ या इसी बीच में आपको आगे पीछे थोड़ा देखने के लिए मिलेगी। तो जब नोटिस आएगी उसमें आपको डिटेल्स में होगा तो मैं आपको बताऊंगा। अभी तक इसका जो नोटिस है पब्लिक डोमेन में नहीं आई है तो अभी आपको मैं नहीं बता सकता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं बाईस पाँच से लेकर के इक्कीस छः का इसमें डेट दिया गया है ऑनलाइन अप्लाई करने का, लेकिन ये ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट अभी अप्रूवल के लिए गया है। अगर अप्रूवल होकर के आता है, जो भी सारे डिपार्टमेंट है ये सभी, जैसे इलेक्ट्रिकल में ओनली चार ही पाँच डिपार्ट चार ही डिपार्टमेंट है, जैसे पथ निर्माण विभाग, भवन निर्माण विभाग, जल संसाधन विभाग और नगर नगर विकास एवं आवास विभाग। तो इससे अप्रूवल होगा, या जो सिविल का था उसमें आठ नौ डिपार्टमेंट है, सभी से अप्रूवल होकर के आएगा तभी ये एडवर्टाइजमेंट रिलीज होगी। हालांकि अभी इस पर स्टे लगा हुआ है, अब स्टे हटता है तो उसके बाद आपको नोटिफिकेशन देखने के लिए मिलेगी। स्टे से रिलेटेड जो वीडियोस था, नोटिस था, मैंने आपको डिटेल्स में बताया था। कोई भी छोटा मोटा अपडेट आएगा मैं ज़रूर से आपको बताऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। और ये जो नोटिफिकेशन है आपको हमारे Telegram पर मिल जाएगा, तो Telegram चैनल से ज़रूर से ज्वाइन होकर करिएगा। वहाँ पर आपको सभी लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो भी आती है मैं वहाँ पर डाल देता हूँ, तो वहाँ से आप आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। इसमें भी सभी कुछ सेम है। एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर भी छः सौ डेढ़ सौ रुपये आपको जो भी अदर स्टेट से बिलोंग करेंगे उनके लिए छः सौ रुपये होगा, चाहे आप महिला हो या पुरुष हो। और जो बिहार से बिलोंग करेंगे, अगर आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं other than S C S T, तो आपके लिए छः सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी होगा। और अगर आप लोग S C S T category से बिलोंग करते हैं, बिहार के निवासी हैं, तो एक सौ पचास रुपये। और अगर आप लोग अनारक्षित या आरक्षित या अनारक्षित वर्ग की महिला उम्मीदवार जो बिहार राज्य के अस्थायी निवासी हैं, जो बिहार की गर्ल्स कैंडिडेट हैं, चाहे किसी भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, आपके लिए भी एक सौ पचास रुपये ओनली आपको पे करने होंगे। उसके बाद यहाँ पर एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट जो है एक अगस्त दो इसको मिनिमम आपका जो एज है 18 इयर्स होना चाहिए और अलग अलग कैटेगरी के अनुसार से, जैसे कि अनारक्षित कैटेगरी में 37, अनारक्षित महिला में 40, पिछड़ा वर्ग या अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुष महिला के लिए 40 इयर्स और अनुसूचित जाति या जनजाति के लिए 42 इयर्स यहाँ पर दिया गया है। तो ये एज लिमिट से रिलेटेड यहाँ पर गाइडलाइंस है जिसको कि यहाँ पर फॉलो किया जाएगा। अब बात करते हैं कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाली है। तो सिलेक्शन प्रोसेस आपको पता होगा, इसमें 75% वेटेज आपका एग्जाम का रहने वाला है और 25% वेटेज जो है वो संविदा के आधार पर जो भी काम किए हैं कनीय अभियंता के पोस्ट पे उन लोगों को दिया जाएगा। इसमें 100 मार्क, 100 क्वेश्चंस के इसमें एग्जाम्स होंगे, रिटन टेस्ट, जिसमें एमसीक्यू टाइप्स क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जिसमें 80 क्वेश्चंस आपका टेक्निकल नॉलेज का होगा, जो भी आपका ब्रांच है या डोमेन है, और 20 क्वेश्चंस यहाँ पर दिया गया सामान्य अध्ययन, जनरल नॉलेज या जनरल साइंस से आपको ये देखने के लिए मिलेंगे, जो कि इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषा में क्वेश्चंस आएंगे। टेक्निकल जो आपका क्वेश्चंस होगा, एआईसीटी का जो भी गाइडलाइंस है वो आपका डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में या डिप्लोमा इन सिविल या डिप्लोमा इन मैकेनिकल जो भी आपका ब्रांच होगा, सभी के लिए अलग अलग आपका क्वेश्चंस देखने के लिए मिलेगा। और 20 क्वेश्चंस यहाँ पर लिखा है, शेष 20 क्वेश्चंस आपका सामान्य अध्ययन या एवं सामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। इसका डिटेल सिलेबस अभी तक नहीं आया है। ऑफिशियल डिटेल सिलेबस अगर आता है तो ज़रूर से आपको बताया जाएगा। उसके लिए बेफिक्र रहिए, चैनल को चैनल से जुड़े रहिए, वीडियो को रेगुलर वॉच करते रहिए, जो भी सारा अपडेट आएगा ज़रूर से मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। उसके बाद यहाँ पर लिखा गया कि इसका सीबीटी एग्जाम्स होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट एग्जाम्स होगा। अगर वो एक से ज़्यादा पाली में आयोजित होता है तो नॉर्मलाइजेशन के माध्यम से इसका जो मेरिट लिस्ट है तैयार किया जाएगा। इसमें निगेटिव मार्किंग भी आपको देखने के लिए मिलेगा। एक क्वेश्चन के लिए आपको एक अंक दिया जाएगा और 0.5 आपका काटा जाएगा, यानी कि 1/4 का यहाँ पर आपको निगेटिव मार्किंग देखने के लिए मिल रही है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर यह दिया गया है कि इसमें आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स सभी का कैटेगरी का यहाँ पर दिया गया है। तो आपको ये जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है वो आपको अटेंड करने होंगे, तो उसके बाद ही आपको द्वितीय चरण में भेजा जाएगा। जैसे कि पहला चरण इसमें यही है, पहला स्टेज कि आपको जो भी आप एग्जाम्स होगा, एग्जाम्स में आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको लाना होगा, जो कि यहाँ पर दिया गया है अलग अलग कैटेगरी का। इनकेस अगर आप लोग सामान्य वर्ग, जैसे कि अगर आप लोग जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए 40% आपका मार्क है। तो यानी कि आपका जो 40% है, 100 में से आपको 40 क्वेश्चंस या 40 मार्क आपको लाने होंगे, तब आप इस एग्जाम को क्वालिफाई करोगे नेक्स्ट प्रोसेस में जाने के लिए। मान के चलिए अगर कोई संविदा वाले हैं जिनके पास 25 अंक है, अगर वो यूआर कैटेगरी से बिलोंग करता है और अगर वो एक सौ में 40 मार्क नहीं लाता है तो उनको ये 25 अंक वेटेज नहीं दिया जाएगा। तो ये चीज़ आपको इसमें ध्यान देना होगा कि आपका यूआर कैटेगरी के लिए 40%, उसके बाद पिछड़ा वर्ग जो भी कैंडिडेट बीसी कैटेगरी में है उनके लिए 36.5%, ईबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए 34% और एससी एसटी कैंडिडेट और महिलाओं तथा निःशक्तता से ग्रस्त दिव्यांग उम्मीदवारों के लिए 32% आपको न्यूनतम अर्हता प्राप्त करना अनिवार्य होगा। तो ये मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको लाना होगा, अन्यथा वे प्रतियोगिता से बाहर हो जाएंगे। तो ये पहले ही कैंडिडेट को यहाँ पर छांट दिया जाएगा इसके अनुसार से, उसके बाद इसमें लाया जाएगा। तो जो भी कैंडिडेट क्वालिफाइंग मार्क्स से ज़्यादा स्कोर करेंगे उन लोगों को इसका वेटेज दिया जाएगा, यानी कि संविदा पर अगर कोई काम किए होंगे कनीय अभियंता के पोस्ट पे तो उनको उसके बाद आपको 25 अंक दिए जाएंगे और जो भी मार्क स्कोर करोगे एग्जाम्स में उसका 75% 0.75 से मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा उसका मार्क का, और उसके बाद इसमें दिया जाएगा, काउंट किया जाएगा। और 25 मार्क्स अगर वो 5 साल उनके पास एक्सपीरियंस होगा, एक, एक साल का 5 यहाँ पर अंक दिया जाएगा एक्सपीरियंस का, मैक्सिमम 5 साल का ही मिल सकता है, 25 अंक आपको एक्सपीरियंस का। तो इस तरीके से टोटल 75% और ये या तो 75 अंक या परसेंट बोलिए, बात बराबर ही है, और 100 अंक इस तरीके से आपका इसमें सिलेक्शन प्रोसेस इसमें दिया गया है। इस तरीके से आपका इसमें सिलेक्शन होने वाली है, जो कि पिछले वीडियो जो सिविल वाला वीडियो था उसमें मैं ये डिटेल्स में नहीं बताया था, इसमें मैंने आपको बता दिया। और मैकेनिकल का भी यहाँ पर पीडीएफ आपको देखने को मिलेगी। ये जो नोटिस है आपको इंटरनल नोटिस है, अभी तक ये भेजा गया था अप्रूवल के लिए, ऑफिशियल नोटिस नहीं है। ऑफिशियल नोटिस आता जब ये अप्रूवल हो जाता उसके बाद एडवर्टाइजमेंट आपको देखने के लिए मिलता। उससे पहले ये नोटिस पब्लिक डोमेन में आई है, जो कि अभी भी मैकेनिकल का नहीं आया है, इलेक्ट्रिकल और सिविल का आया है, तो मैंने आपको बता दिया। जैसे मैकेनिकल का आएगा तो मैं आपको ज़रूर से बता दूंगा। तो उसके लिए वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिए, सभी जगह शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट करके रखिए, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू। वीडियो को ज़रूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।